हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में स्वागत है फिर से नए वीडियो के साथ। तो मैं लहंगे का कपड़ा लेके आई हूँ, ब्लैक कलर का है और नीचे उसका पट्टे के लिए येलो कपड़ा यूज करेंगे अपन। तो उसके बारे में बताऊंगी कि कैसे कटिंग करनी है, कैसे उसको जोड़ना है, किस तरह उसको तैयार कंप्लीट करके बताना है आपको। तो इस वीडियो में मैं सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी आपको। तो मैंने छः मीटर कपड़ा लिया है और दो मीटर नीचे पट्टे के लिए लिया है। तो वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट में ज़रूर लिख के बताना और बेल आइकन को प्रेस करना ताकि मैं जो नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो अब अपन कटिंग करेंगे और लहंगे के बारे में बताएंगे। तो अपन इस वीडियो में लहंगे की कटिंग और सिलाई दोनों बताएंगे और कैसे लहंगे की कटिंग करते हैं, कैसे उसको जोड़ते हैं, किस तरह उसको तैयार करते हैं, कंप्लीट कैसे बताते हैं आपको। तो इस वीडियो में मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी आपको, तो आप वीडियो को ज़रूर फॉलो करना और अच्छी लगे तो लाइक शेयर करना उसको। तो इस लहंगे की मैं कटिंग और सिलाई दोनों बताऊंगी वीडियो में, तो वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखना। तो मैं अब इसकी कटिंग करूंगी। पहले अपन लहंगे को बिछाएंगे, तो लहंगे को इस तरह बिछाना है। तो पहले लहंगे की लंबाई लेंगे, तो लंबाई है चालीस इंच और कमर है सैंतीस इंच। तो चालीस इंच में से चार माइनस करेंगे तो छत्तीस आया। छत्तीस इंच पे निशान लगाएंगे और यहाँ से अपन को फोल्ड करना है। एक बार और नापेंगे तो अपने लहंगे की लंबाई छत्तीस इंच आ रही है और अब साइड की कटिंग करेंगे। अब अपन कली काटेंगे तो एक निशान लगाएंगे अपन सात इंच पे और दूसरी तरफ भी अपन को सात इंच पे निशान लगाना है, क्योंकि मुझे कमर से ज़्यादा घेर चाहिए लहंगे में नीचे की तरफ। तो अपन नेपे में भी प्लेट डालेंगे, इसलिए मैंने सात इंच निशान लगाया दोनों तरफ। अब अपन इसकी कटिंग करेंगे, तो कटिंग कर रही हूँ मैं।
तो इस तरह कलियों को जोड़ना है, एक तिरछी और एक सीधी। तो अपने कोने इस तरह निकलेंगे।
तो अब अपन नाड़ा के लिए एक इंच की पट्टी काटेंगे। तो ये मैंने फोर फोल्ड में कर लिया है और ये अपन ने दो पट्टी निकाल ली है। ये येलो कपड़ा है जिसकी अपन को पट्टी लगानी है। तो पहले अपन नेपा काटेंगे। तो छः इंच पे मैं नेपे का निशान लगा रही हूँ, देखो आप। और ये निशान को मिला दिया है क्योंकि सैंतीस इंच कमर है तो अपन को इसमें जॉइंट नहीं लगाना पड़ेगा, इसी में अपना काम बन जाएगा। और इस तरह डबल लगाना है। तो अब अपन नीचे की पट्टी काटेंगे। तो इस तरह एक कोना उठाना है और इस कोने को नापना है। तो साढ़े चार इंच की पट्टी काटनी है इसमें से और चार इंच की अपन पट्टी लगाएंगे तो ये आधा इंच सिलने में जाएगा। तो एक बार और नापना है पट्टी को, साढ़े चार इंच पे अपन को निशान लगाना है और इसी पट्टी की मदद से अपन सारी पट्टी काटेंगे। तो मैं पट्टी काट रही हूँ, आप अच्छे से देखना कि मैं किस तरह उरेप में पट्टियाँ काटती हूँ। तो ये पट्टी काट ली है मैंने और ये इस तरह दिख रही हैं। अब मैं इनको जोड़ के बताऊंगी आपको ये तो इसको किस तरह जोड़ते हैं। तो इसको सीधा करना है और दूसरी पट्टी को भी सीधा करना है, इस तरह तिरछी रखनी है। तो इस तरह उरेप पट्टी जोड़ते हैं। अब मैं इसको उल्टा करके भी बता रही हूँ। तो इस तरह जोड़ेंगे। तो मैं मशीन चला के भी बताऊंगी बाद में, पहले कली जोड़ेंगे अपन।
अब लहंगे की कली जोड़ेंगे तो एक तिरछी एक सीधी लेनी है इस तरह, और ऐसे ही सारी कलियों को जोड़ना है।
तो एक कली जोड़ ली है और कली देखो इस तरह जुड़ी है अपनी, और ये उल्टी साइड है और ये सीधी साइड है। अब अपन उरेब पट्टी जोड़ना बताएंगे। तो अब मैं इस पे मशीन चलाऊंगी।
तो इस तरह अपन को उरेब पट्टी जोड़नी है। और इसको लहंगे पे कैसे अटैच करते हैं तो ये इसको अपन को डबल करना है बीच में से। ये डबल कर लिए मैंने। अब लहंगे की सीधी तरफ इसको रखना है इस तरह। तो ये ऐसे लग के इस तरह दिखेगी बाद में, लगने के बाद में। अब इस पे अपन समोसा लेस लगाएंगे। इस पे अपन तीन लेस लगाएंगे, दो समोसा एक गोल्डन। अब अपन दूसरी लेस लगाएंगे। तो अब अपन नेपा लगाएंगे। तो नेपा अपन को साढ़े छत्तीस इंच लंबाई लेनी है नेपे की, क्योंकि अपनी कमर सैंतीस इंच है। तो ये मैंने डबल कपड़े में नेपा लिया है। अब इसमें अपन प्लेट डालेंगे। अब नेपे को इस तरह फोल्ड करना है। अब अपन नाड़ा डालेंगे इसका। तो ये डिज़ाइन बनाई है मैंने latkan की, तो इसका वीडियो मैं अलग से डालूंगी। इस तरह अपन को नाड़ा रखना है और सिलाई करनी है।
अब साइड का टाका लगाएंगे। अब मैं लहंगा दिखाऊंगी कि लहंगा कैसा बना है, तो पूरा लहंगा दिखाऊंगी, पहन के भी बताऊंगी उसको। ये पहन लिया है, पहनने के बाद ऐसा दिख रहा है। देखो लहंगा पहनने के बाद ही पता चलता है कि कितना सुंदर लगता है। तो लहंगा बहुत सुंदर बना है और ये मेरा ऑर्डर का लहंगा है।
इसके latkan बहुत पसंद आए और इसका घेर भी अच्छा है। और ये नेपे पे अपन ने Les लगाई है। बॉर्डर देखो इसका कितना अच्छा लग रहा है। मैंने गोल्डन Les लिए तीन, दो समोसा लगाई है, बीच में मैंने थोड़े स्टोन वाली लगाई है। तो ये लहंगा कैसा लगा? तो लहंगा अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और जो चैनल में नए हो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में। Thank you.